शतीजगर के सरकारी मेडिकल कॉलेज पर पढ़ने वाले चिकस्वा शिक्षच नौन प्राक्टिस अलाउंस के मुद्धे पर लाम बंद है सरकार ने नियम बनाया है कि जो शिक्षक नॉन प्रैक्टिस अलाउंस नहीं लेते हैं वे सिर्फ अपने घर या अपने क्लिनिक में ही प्रैक्टिस कर सकेंगे किसी दूसरे प्राइविट अस्पदाल या क्लिनिक में जाकर प्रैक्टिस नहीं कर सकते सरकार के इस नियम के बाद प्रदेश भर के सरकारी चिकिसक शिक्षकों में नाराज की है गुरवार को राइपर के मेडिकल कॉलेज पे सरकारी चिकिसक शिक्षकों ने इस नियम का विरोध किया संगठन के पदेदुकारी से बात की हमारे समभादाता राजश राजश ने चतीस गट के सरकारी मेटिकल कॉलेज में पढ़ाने वाले चिकिसा सिक्षक लामबंध हो रहे हैं क्योंकि उनके सामने एक इशू है इन पीए का कि अगर आप non practice allowance लेते हैं तो फिर आप सिर्फ अपने घर पे या अपने क्लिनिक में प्रैक्टिस करिए आप किसी निजी अस्पताल में या किसी दूसरे क्लिनिक में जा करके नहीं केजीए आज के परिपेक्ष में नीजी निवास में प्रेक्टिस कर पाना सभी विधाओं के लिए संभव नहीं है सभी विधाने किसी भी विधा के लिए संभव नहीं है विवहारिक दिक्कते हैं जो जिसके हिसाब से नीजी निवासिस्थान पे प्रेक्टिस करना असंभव है क्या लगता है अगर मानली की सरकार अडी रहे नहीं कि हमको यह करना ही लागू है हम अपना बस ड्यूटी अवर्ज के बाद हम तो अपना ड्यूटी टाइम पे करते ही हैं कि हमारा भी यहां पे अच्छा सैलरी नहीं है फिर भी हम अपना सेवा देना चाहते हैं क्योंकि यहाँ पर मैक्सिमम 80-90 परशन तो सब गाउं से गरीब पेशेंट ही आते हैं तो हम बस यही चाह रहे हैं कि डूटी आवर्स के बाद वो अजादी मिलनी चाहिए जी जी यह टीचर्स हैं मेटकल कॉलेज में पढ़ाने वाले और एक लाइन में सरकार को भी स्राइज समझ में आ जाएगी इनकी बाते सुन करके कि अगर सरकार इनकी बातों पर सहमत नहीं होती है रास्ता नेगोशेट नहीं होता है तो फिर कहने की जरूरत नहीं है बहुत सारे लोग इस्तिफा दे रहे हैं और बहुत सारे लोग इस मूड में भी है कि अगर सरकार रेजिड रही तो फिर वो भी दूसरा रास्ता चुन